हेलो फ्रेंड्स, AffairsCloud में आप सबका स्वागत है। मैं हूं विकास। आज की वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है। हम कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स डिस्कस करने वाले हैं जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे आपकी आगे प्रिपरेशन के लिए। ये अवार्ड्स इतने इंपॉर्टेंट हैं, आपको पता होना चाहिए कि ये अवार्ड किसने दिया, किसके द्वारा दिया गया, किसको मिला है, इसकी थीम क्या रही, अगर कोई थीम थी तो किस रीज़न की वजह से मिला है, कब दिया गया ये अवार्ड, इन सब से रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए। इससे क्या होता है, आजकल डायरेक्ट क्वेश्चन ना पूछ के आपसे घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, जो ट्रिकी हो सकता है। लेकिन अगर आप हमारी वीडियो एंड तक देखेंगे ना, वो आप ट्रिकी क्वेश्चंस को भी ऐसे चुटकी बजा के सॉल्व कर देंगे। ऑलराइट, तो चलो देखते हैं। हमारी एक ऐप है कैरियर्स क्लाउड के नाम से, जो आप प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, आपके पास ऐसा पेज खुलेगा एक। उस पर आपको जाके अपनी गूगल आईडी से आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद ही, जैसे ही आप लॉगिन करके अपनी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो आपको एक विंडो ऐसी दिख जाएगी। इस विंडो में आपको देखेंगे तो आपको Current Affairs का एक सेक्शन दिखेगा। यहाँ पे आपको Current Affairs, इस पर क्लिक करते ही आप हमारे Current Affairs के सेक्शन में आ जाएंगे। हमारा Current Affairs का जो सेक्शन है, जो हम आपको कोर्स प्रोवाइड करते हैं एप्लीकेशन में, बहुत अच्छा कोर्स है। आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। टू मैं आपको बता देता हूँ, ये कोर्स ऐसा है कि आपको कम से कम एक ही क्वेश्चन आप कम से कम चार से पाँच बार रिवाइज करेंगे, इतना हेल्पफुल रहने वाला है आपके लिए। देखते हैं हम आपको क्या प्रोवाइड करते हैं। हम आपको Current Affairs Hindi में प्रोवाइड कर रहे हैं और हिंदी के साथ साथ हम इंग्लिश में भी प्रोवाइड करते हैं। जो कंटेंट होता है वो भी हिंदी में लिखा होता है। पहली चीज़, हम आपको डेली Current Affairs प्रोवाइड कर रहे हैं। डेली PDF मिलेगी आपको, डेली आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में मिलेगा, ठीक है। आपको डेली के बीस क्वेश्चन मिलेंगे जिसको पढ़ के आप जिसकी अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, और ये बहुत हेल्पफुल होता है रिवीजन में। क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे आपको Current Affairs के, Current Affairs format, question answer के फॉर्मेट में। फिर ऐसे ही आपको वीकली मिलेगा, जो आपके पूरे वीक के क्वेश्चंस, आप डेली क्वेश्चंस आपको PDF मिलेगी, उनमें से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनका आपका एक तो क्विज हुआ करेगा हर वीक। पचास क्वेश्चन का क्विज बहुत होता है आपको, पचास क्वेश्चन वीक के मतलब सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गए। उसके साथ साथ क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको हिंदी की ई बुक प्रोवाइड होगी, जिसमें आपको सारे पैराग्राफ वाइज या फिर एक क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको सारे वीक के Current Affairs मिलेंगे। ऐसे ही फिर तीसरा हम आपको प्रोवाइड करेंगे मंथली PDF। PDF आपकी हिंदी में ही होगी, आपको टॉप हंड्रेड क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे, ठीक है। जो पूरे महीने के सौ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो आपको एक PDF प्रोवाइड की जाएगी, उसमें मिलेंगे। वो आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में भी प्रोवाइड होंगे। तो आप देख रहे हैं हम आपको कितनी अच्छी चीज़, और ये आपका पूरा एक साल का कोर्स होता है। आपको दो कोर्स के ऑप्शन मिलेंगे, एक तो होगा फॉर वन ईयर, एक होगा फॉर टू ईयर। अगर आप न्यू एस्पिरेंट हैं, आपको मतलब अभी आपने प्रिपरेशन जस्ट स्टार्ट की है, तो I will suggest आप दो साल का कोर्स परचेज करें। बट आप एक रेगुलर एस्पिरेंट है और पढ़ रहे हैं तो आप एक साल का कोर्स भी परचेज कर सकते हैं।
इंपॉर्टेंट थिंग इसकी बात ये है कि हम आपको अलग बैंकिंग अवेयरनेस के भी क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं। बैंक से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चंस होंगे सब इसमें हम अपना कोर्स में कवर कर देते हैं। बहुत अच्छा कंटेंट होता है, कंटेंट में आपको कोई शिकायत नहीं होगी एंड डेली अपडेट होता है, आपको डेली PDF मिलेंगी, उसकी भी कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है आपको, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे तो हम वेरियस एग्जाम्स की PDF भी प्रोवाइड करती हैं जो आपको आगे क्वेश्चंस, आप आगे पेपर सॉल्व करने में बहुत हेल्प मिलेगी। अब कुछ क्वेश्चंस होते हैं जैसे कि कई सारे इंपॉर्टेंट डेज हो गए महीने के, फिर बुक्स और ऑथर्स, कौन सी बुक रिलीज हुई है, कौन सी ऑथर ने क्या बुक अभी पब्लिश की है, फिर उसके बाद इंडेक्सेस हो गए, रिपोर्ट्स हो गई, ठीक है, फिर कोई फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया है या कोई योजना आई है, तो ये काफ़ी सारे टॉपिक्स होते हैं। तो ये टॉपिक वाइज Current Affairs भी हम आपको 20 टाइप के PDF प्रोवाइड करते हैं जिसमें 20 अलग-अलग टॉपिक्स होते हैं और ये आपको हर महीने अपडेट होती रहती हैं ये चीज़। तो सोचिए आपको कितना अच्छा क-, पैकेज मिल रहा है, कितना अच्छा कोर्स मिल रहा है, ठीक है। इसके अलावा देखो कितनी सारी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं हम आपको। इसके अलावा स्टेट Current Affairs, हर स्टेट के Current Affairs भी आपको इंडिविजुअली प्रोवाइड होते हैं इसके साथ, ठीक है। तो देखिए हम आपके लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ सब्सक्राइब बटन दबाना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके अलावा आपको कोर्स का तो हम मैंने बता दिया कि कोर्स परचेज करना है, क्या कोर्स होगा। अब आपके लिए एक बहुत हेल्पफुल चीज़, जैसे ही आप कोर्स को परचेज करते हैं एंड आप चेकआउट करने वाले होते हैं ना, तो आप Vikas10 प्रोमो कोड यूज़ कीजिए। Vikas10 यूज़ करते ही जैसे आप प्रोमो कोड में डालेंगे ना तो आपको सीधा 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। एक्स्ट्रा 10% वहाँ पे जो डिस्काउंट होगा वो अलग होगा, लेकिन उसके अलावा आपको टोटल 10% आपकी जो फाइनल वैल्यू होगी ना उस पर डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो सीधा आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा हमारा कोड यूज करते ही। चलो अपनी वीडियो फिर स्टार्ट करते हैं।
तो वीडियो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स अपनी। आज की वीडियो में हम कुछ फरवरी मंथ के इंपॉर्टेंट अवार्ड्स डिस्कस करने वाले हैं। ये अवार्ड्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, आपको इसमें आइडिया होना चाहिए ये अवार्ड किसने दिया, किस रीज़न की वजह से दिया जाता है, किसको दिया गया है, और उससे रिलेटेड एक दो इन्फॉर्मेशन और हम देखेंगे जो आपके बहुत ज़्यादा काम आ सकती है general awareness as well as general science के सेक्शन में। तो लेट्स स्टार्ट। पहला अवार्ड हम देखने वाले हैं वो है हमारा सर्ब वीमेन एक्सीलेंस अवार्ड 2021 के लिए। सर्ब वीमेन एक्सीलेंस अवार्ड 2021 के लिए हम अवार्ड देखेंगे। सबसे पहले तो ये आप याद रखिए कि ये देता कौन है और ये किन को मिला, ठीक है। सबसे पहले याद रखिए ये चार वीमेन को मिला था ये अवार्ड, सर्ब वीमेन एक्सीलेंस अवार्ड चार लड़कियों को दिया गया है। किस लिए दिया जाता है ये देखेंगे कि ठीक सर्ब एक्सीलेंस चार वीमेन को दिया गया। फिर ये देखिए सर्ब से रिलेटेड, सर्ब क्या होता है आपका, science and energy research board. क्या होता है आपका सर्ब की full form, science and Science and engineering research board, ठीक है। ये आपका हो गया सर्ब वीमेन एक्सीलेंस अवार्ड। ऐसा नाम जो SERB science and engineering research board, SERB, तो science and engineering research board से क्या समझ आ रहा है आपको? तो मतलब ये आपका फील्ड साइंस में वर्क किया होगा या फिर साइंस से रिलेटेड ये अवार्ड होगा। तो सर्ब वीमेन एक्सीलेंस अवार्ड 2021 चार वीमेन को दिया था in the field of science. इन्होंने जिन वीमेन ने साइंस की फील्ड में, इंजीनियरिंग की फील्ड में कह सकते हैं काम किया है, उनको ये सर्ब वीमेन एक्सीलेंस अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया। सर्ब की फुल फॉर्म हमने देखी, science and engineering research board होता है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर होता है? ये होता है आपका न्यू दिल्ली में होता है हेडक्वार्टर। फिर आपको याद रखना है कि इसके अलावा जो इस अवार्ड के साथ 15 लाख रुपए मिले थे इनको 3 साल के लिए, 15 lakh for 3 years, that means हर साल उनको पर ईयर 5 लाख रुपए दिए गए हैं, ठीक है, या दिए जाएंगे आगे। ऑल राइट, तो आपको ये याद रखना है। फिर इसके अलावा जो चीज़ आपको याद रखनी है ना, ये अवार्ड कब दिया गया था? ये अवार्ड आपका 11 फरवरी को दिया गया था, ऑन इलेवेंथ ऑफ फेब। और इलेवेंथ ऑफ फेब को ही हम international day of women and girls in science celebrate करते हैं। International day of women and girls in science 11 February को ही हम ये सेलिब्रेट करते हैं और 11 फरवरी को ही हमने सर्ब वीमेन एक्सीलेंस अवार्ड दिया था चार लड़कियों को। उन चार लड़कियों का अगर नाम पूछा जाए तो आपको वो नाम भी पता होना चाहिए। पहली है आपकी शोभना कपूर, शोभना कपूर, ठीक। सेकंड वीमेन है आपकी डॉक्टर अंतारा बनर्जी, डॉक्टर अंतारा बनर्जी। अभी हम देखेंगे कि इन्होंने साइंस फील्ड में काम किया और किसने किस फील्ड में भी काम किया। फिर doctor Sonu Gandhi, doctor Sonu Gandhi. Fourth है हमारी डॉक्टर रितु गुप्ता, डॉक्टर रितु गुप्ता, ठीक है। शोभना कपूर ने किसकी फील्ड में काम किया? शोभना कपूर ने काम किया है केमिकल बायोलॉजी में, केमिकल बायोलॉजी में। फिर डॉक्टर अंतारा बनर्जी ने काम किया है हेल्थ साइंस में, हेल्थ साइंस में। सोनू गांधी ने काम किया है बायो नैनोटेक में, बायो नैनोटेक में। और डॉक्टर रितु गुप्ता ने काम किया है नैनोटेक में सिर्फ। तो ये चार वो वीमेन है जिनको सर्व वीमेन एक्सीलेंस अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया था, ठीक है। और सर्व की फुल फॉर्म याद रखना क्या है, science and engineering research board. तो चलिए अपने सेकंड अवार्ड की तरफ। हमारा अगला अवार्ड है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के रिलेटेड, और ये अवार्ड जाता है इंटरनेशनल काउंसिल क्रिकेट या फिर ICC player of the month. ICC की फुल फॉर्म हमने अभी देखी, प्लेयर ऑफ द मंथ। और आईसीसी आपका क्या होता है? International cricket council, international cricket council. तो प्लेयर ऑफ द मंथ किसको दिया गया, ये कौन देता है? सबसे पहले एस नाम में आ गया आईसीसी, तो कौन देता है? Given by ICC player of the month award. इसमें रिसेंटली देखा जाए, अगर हम मैन की बात कर रहे हैं तो मैन में किसको दिया गया है ये अवार्ड, और अगर हम वीमेन की बात करें तो वीमेन में किनको दिया गया है ये अवार्ड, आपको आंसर पता होना चाहिए। मैन में दिया गया है ऋषभ पंत को, ऋषभ पंत को। और वीमेन में अगर हम बात करें तो शबनिम इस्माइल, शबनिम इस्माइल, ठीक है। तो ये आपके मैन में ऋषभ पंत को और वीमेन में शबनिम इस्माइल को मिला है। इंपॉर्टेंट है, दोनों चीज याद रखना। इसके अलावा पूछा जा सकता है sir Garfield Sobers award for ICC male cricket of the decade, मैं लिख देता हूं। एक अवार्ड है सर गारफील्ड सोबर्स अवार्ड, किस लिए होता है ये? Male cricket of the decade, ये होता आपका male cricketer of the decade award. ये किसको मिला है? ये मिला है आपका विराट कोहली को। इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। ये विराट कोहली को ये अवार्ड मिला है, sir Garfield Sobers award for ICC male cricket of the decade, ठीक है। फिर आपका अगर मैं फीमेल की बात करूं, इसके अलावा अगर हम फीमेल की बात करें तो रेचल हेहो फ्लिंट अवार्ड, ये जो होता है ना अवार्ड, ये आपका जैसे हमने अभी रिसेंटली देखा कि सर गारफील्ड सोबर्स अवार्ड तो आपका male cricketer of the decade award होता है और ये मिला विराट कोहली को। तो female cricketer of the decade award होता है आपका रेचल हेहो फ्लिंट अवार्ड, ये होता है female cricketer of the decade. ये किनको मिला है ये भी आपको याद रखना है। इन इसको इस अवार्ड से किसको सम्मानित किया गया है? वो है एलसी पेरी, जो कि ऑस्ट्रेलिया की है। एलसी पेरी ये कहाँ की है? ये आपकी ऑस्ट्रेलिया से है, ठीक है। ये female cricketer of the decade बनी है और male cricketer of the decade है विराट कोहली। इसके अलावा याद रखिए कि जो आईसीसी का हेडक्वार्टर है वो दुबई में है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का जो हेडक्वार्टर कहाँ पर है वो वो आपका दुबई में है। ठीक है, तो चलिए अपना नेक्स्ट अवार्ड की तरफ। नेक्स्ट अवार्ड है हमारा Prani Mitra award and Jeevdaya award. Prani Mitra, प्राणी क्या होता है? आपके एनिमल्स, और जीवदया जीव भी, जीव जंतु जी नहीं कह देते जैसे हम, तो जीव जंतु, तो प्राणी मित्रा अवार्ड्स एंड जीव जीवा दया अवार्ड। तो आपको नाम से ही समझ आना चाहिए कि ये अवार्ड्स जो बात कर रहे हैं ना, ये हम बात कर रहे हैं आपकी एनिमल से रिलेटेड, वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड, उनकी प्रोटेक्शन की, उनकी केयर से रिलेटेड बात कर रहे हैं। ठीक है, तो देखते हैं प्राणी मित्रा अवार्ड, प्राणी मित्रा अवार्ड 2021 का या एंड जीव दया अवार्ड। ठीक है, आपको याद रखना है ये अवार्ड 14 इंडिविजुअल्स को दिया गया है, 14 इंडिविजुअल्स या फिर ऑर्गेनिज ऑर्गेनाइजेशंस कह लीजिए, मतलब टोटल 14 थे ये अवार्ड रेसिपिटेंट। क्या पता उनमें से एक ऑर्गेनाइजेशन हो, 13 इंडिविजुअल हो। ठीक है, तो ये ऐसे थे, इस हिसाब से याद रखना है टोटल। ठीक, फिर ये किस फील्ड में दिया जाता है, हमने अभी डिस्कस किया, ये दिया जाता है in the field of animal welfare and protection, in the field of animal welfare and protection, इसकी फील्ड में जाता है ताकि एनिमल्स की हेल्प की जा सके, उन वाइल्ड लाइफ को आगे बढ़ाया जा सके। ठीक है, फिर आप एक चीज और याद रखिए, अभी वसंत पंचमी थी ना, वो सेलिब्रेट की गई थी एज जीव जंतु कल्याण दिवस। वसंत पंचमी सेलिब्रेटेड एज क्या? जीव जंतु कल्याण दिवस, जीव जंतु कल्याण दिवस इस ये सेलिब्रेट की गई थी। ठीक, फिर इसके अलावा याद रखिए एक इंपॉर्टेंट नाम आपको याद रखना है, doctor S Chinni Krishna, doctor S Chinni Krishna, ये कौन है? ये co founder of the Blue Cross of India है। ठीक है, he is the co founder of Blue Cross of India. इनको एक अवार्ड से सम्मानित किया गया था, वो था Prani Mitra for life time service to animals. ठीक है, इनको क्या सम्मानित किया गया है, किस अवार्ड से? Prani Mitra for life time service to animals, for life time service to animals. किनको? डॉक्टर एस चिन्नी कृष्णा को। और ये कौन है? ये को फाउंडर है Blue Cross of India society के। ठीक है, फिर इसके अलावा याद रखिए, अगर मैं बात करूं प्राणी मित्रा अवार्ड की कॉर्पोरेट फील्ड में, प्राणी मित्रा और कॉरपोरेट कि किसी कॉरपोरेट कंपनी को या किसी ट्रस्ट को ये अवार्ड जिसको मिला है उनकी बात करूं तो वो है Tata trust foundation. Tata trust foundation. और ये कहां पर है टाटा ट्रस्ट फाउंडेशन? ये आपका मुंबई में स्थापित है। ठीक है, चलो वेरी गुड। इसके अलावा एक और चीज बता दो मेरे को, animal welfare board of India कहां पर है? Animal welfare board of India, इसको ये भी लिख देते हैं ए डब्ल्यू बी आई। कहां पर है इसका बोर्ड? ये आपका हरियाणा में है। ठीक है, ये बोर्ड कहां पर आपका? ये बोर्ड हरियाणा में है। तो ठीक है, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी, याद रखनी है। प्राणी मित्रा अवार्ड और जीव दया अवार्ड चौदह इंडिविजुअल को दिया गया in the field of animal welfare and protection. Vasant Panchami के टाइम हमने सेलिब्रेट किया जीव जंतु कल्याण दिवस। और डॉक्टर एस चिन्ह कृष्णा को co founder of Blue Cross of India के ये को फाउंडर हैं और इनको Prani Mitra for life time service to animal award मिला। प्राणी मित्रा कॉर्पोरेट की बात करें तो ये Tata trust and foundation of Mumbai में जो स्थापित है उनको मिला। And animal welfare board of India का जो हेडक्वार्टर है वो कहां पर है? हरियाणा में। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट अवार्ड की तरफ। नेक्स्ट अवार्ड है हमारा Asia environment enforcement award. Next है हमारा Asia environment, Asia environmental enforcement award 2020। ठीक है, एशिया एनवायरमेंटल अवार्ड 2020। सबसे पहले बता दो ये किसको मिला? ये मिला आपका डब्ल्यू सी सी बी को। और डब्ल्यू सी सी बी क्या होता है? Wild life crime control bureau. Wild life crime control bureau. ठीक है, तो ये डब्ल्यू सी सी बी को कौन से अवार्ड से सम्मानित किया गया है? वो है आपका एशिया एनवायरमेंटल एनफोर्समेंट अवार्ड। किस कैटेगरी के अंडर इनको अवार्ड से सम्मानित किया गया है? अंडर कैटेगरी इनोवेशन। ठीक है, अंडर इनोवेशन में। फिर ये सेकंड टाइम है जो कि W C C B that is wild life crime control bureau को सेकंड टाइम ये अवार्ड मिला है। ठीक, चलिए फिर government of India was selected as one of the winner by UNEP. Government of India was selected as one of the winners By UNEP. UNEP क्या होता है? यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, ठीक है। इसके अलावा WCCB was earlier established, ये भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। WCCB wild life crime control bureau पहले क्या इस्टेब्लिश किया गया था? ये पहले जो इस्टेब्लिश था ना वो tiger and other endangered species के हिसाब से इस्टेब्लिश किया गया था इन 2007। लेटर उसको WCCB में चेंज कर दिया गया, ठीक है। आई रिपीट, WCCB को पहले tiger and other endangered species के नाम से इस्टेब्लिश किया गया था, लेकिन फिर 2007 में इसको चेंज कर दिया गया WCCB में। ऑलराइट, ये चीज़ याद रखना इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्वायरमेंट से रिलेटेड आपका कोई भी करंट अफेयर आ जाए ना, वो हमेशा याद रखना इंपॉर्टेंट होएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके अलावा याद रखिए ये फिफ्थ एडिशन है, ठीक है, ये आपका फिफ्थ एडिशन है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट अवार्ड देखते हैं, Skoch chief minister award. Next है आपका Skoch chief minister award. Skoch chief minister award किसको मिला पहले तो यही बता दीजिए। ये मिला आपको वाई एस जगन मोहन रेड्डी जी को, वाई एस जगन मोहन रेड्डी जी को, ठीक है। कहाँ के सीएम है ये? ये आपके आंध्र प्रदेश के सीएम है, आंध्र प्रदेश के क्या है ये सीएम। ऑलराइट, इनको क्या मिला? स्कॉच चीफ मिनिस्टर अवार्ड मिला है। ऑलराइट, फिर आपको याद रखना है किस फील्ड में मिला है। ये मिला आपको, फील्ड का नाम बताओ मेरे को, ठीक है, yearly study on the government project level outcomes, ठीक। फिर मतलब इन्होंने जो काम करा है ना वो बहुत अच्छा काम किया, इसलिए इनको स्कॉच चीफ मिनिस्टर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। कब सम्मानित किया गया? At sixty sixth Skoch event awards, ठीक है, सिक्सटी सिक्स स्कॉच इवेंट अवार्ड्स के टाइम पे वाई एस जगन मोहन रेड्डी जी को स्कॉच चीफ मिनिस्टर अवार्ड से सम्मानित किया गया है, याद रखना। किसने और ये अवार्ड इनको दिया किसने? By Skoch group, by Skoch group. और स्कॉच ग्रुप में भी बात करें तो चेयरमैन ऑफ स्कॉच ग्रुप ने इनको ये अवार्ड दिया था। चेयरमैन कौन है स्कॉच ग्रुप के? वो है समीर कोचर, वो है समीर कोचर जी, ठीक है। एक बार रिवाइज कर देते हैं, स्कॉच चीफ मिनिस्टर अवार्ड किनको मिला है? इंपॉर्टेंट यही याद रखने का है आपको कि वाई एस जगन मोहन रेड्डी जी को मिला है। क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि वो कौन से स्टेट के सीएम है जिनको स्कॉच चीफ मिनिस्टर अवार्ड मिला है? वो है आंध्र प्रदेश, 66 स्कॉच इवेंट में मिला है। और ये किसने दिया इनको? वो दिया है बाय स्कॉच ग्रुप, और उनके चेयरमैन कौन है? समीर कोचर जी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला हमारा अवार्ड है, अगला अवार्ड है century life time service award. Century life time service award, ये अवार्ड किन को मिला है? Life century life time service award 2020 ये मिला आपको एस थियोडर बस्करन जी को। ठीक है, किन को मिला है ये? थियोडोर बस्करन जी। थियोडोर बस्करन जी को century life time service award से सम्मानित किया गया है। और आपको याद रखना है थियोडोर बस्करन जी ये आपके क्या हैं? ये कंजर्वेशन राइटर हैं, कंजर्वेशन राइटर, हिस्टोरियन और आपके नेचुरलिस्ट। ठीक है, फिर याद रखना है इनको ये अवार्ड किन्होंने दिया है? ये दिया गया आपके सेंचुरी नेचर फाउंडेशन द्वारा, सेंचुरी नेचर फाउंडेशन द्वारा ये आपका थियोडोर बस्करन जी को ये अवार्ड दिया गया है। किस लिए दिया गया है ये अवार्ड? दिया गया है for wild life conservation, for wild life conservation, इसलिए ये अवार्ड दिया गया है। ठीक है, इसके अलावा अगर एक दो अवार्ड्स हम और देखें, जैसे green teacher award, green teacher award, green teacher award किसको मिला है? डॉक्टर पीवी एंटनी को, डॉक्टर पीवी एंटनी। फिर द यंग नेचुरलिस्ट अवार्ड की बात करें, the young naturalist, young naturalist award किसको मिला है? ये मिला है आपको the young naturalist award Anurag Karekar को, अनुराग करेकर को आपका द यंग नेचुरलिस्ट अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो कितनी सारी इंफॉर्मेशन मिल गई इस, इस अवार्ड में आपको, सारी इंपॉर्टेंट है, सारी नोट डाउन करके चलना, रिवीजन के टाइम आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। बिल्कुल वन लाइनर नोट्स बना के दे रहा हूँ मैं आपको, तो मेरे भाइयों आपको बिल्कुल भी प्रिपरेशन में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है नोट्स की। ठीक है, बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपका भाई आपके नोट्स बनवाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारा best tableau award. Best tableau क्या होता है? बेस्ट, पहले तो टैब्लू ही पता होना चाहिए क्या होता है। टैब्लू होता है आपका झांकी। बेस्ट झांकी किसकी थी रिपब्लिक डे के दौरान? बेस्ट झांकी थी आपकी यूपी की, उत्तर प्रदेश की। ठीक है, थीम क्या रहा था उसका? अगर हम थीम बात करें यूपी की, जो थीम थी वो थी Ayodhya the cultural, cultural heritage of UP, Ayodhya the cultural heritage of UP. ये आपकी थीम थी यूपी की झांकी की, और यूपी की झांकी को बेस्ट झांकी का अवार्ड मिला था इस बार हमारे रिपब्लिक डे की परेड के टाइम पर। ठीक है, ये किसने प्रेजेंट किया था? ये union minister of youth affairs and sports हमारे हैं कौन? किरण रिजिजू जी। उन्होंने ये अवार्ड से सम्मानित किया। किन्होंने? किरण रिजिजू जी। और ये कौन है? ये है union minister of youth and youth affairs and sport, union minister of youth affairs and sports, youth affairs and sports Kiren Rijiju ji द्वारा ये अवार्ड से सम्मानित किया। फिर इसके अलावा याद रखिए, अगर मैं बात करूं कुछ थीम्स की और स्टेट्स की, पहले देखते हैं त्रिपुरा की। त्रिपुरा की जो झांकी की थीम रही ना, वो थी eco friendly and Atmanirbhar, eco friendly and Atmanirbhar. चलो ठीक है। फिर अगर मैं बात करूं, बता दो उत्तराखंड की। उत्तराखंड की क्या थीम थी? उत्तराखंड की थी Devbhoomi the land of gods, Devbhoomi the land of gods. ये क्या थीम रही आपकी उत्तराखंड की। ठीक है, तो बेस्ट झांकी किनको मिली है? वो है यूपी को, Ayodhya the cultural heritage of UP. इन्होंने दी कि किन्होंने थी? किरण रिजिजू जी ने। चलिए आज की आखिरी अवार्ड की तरफ जाते हैं, वो है हमारा बेस्ट अवार्ड, हमारा award for appreciation, award for appreciation. ठीक है, अगला है हमारा अवार्ड फॉर एप्रिसिएशन। कितना अच्छा अवार्ड है ना, एप्रिसिएशन अवार्ड। किनको मिला ये अवार्ड? ये इनको सम्मानित किया गया था मोटा को। एमओटीए क्या होता है? मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स। इनको आपका अवार्ड ऑफ एप्रिसिएशन से सम्मानित किया गया था। और किस कैटेगरी में सम्मानित किया? In project category, in project category में इनको सम्मानित किया गया। कब सम्मानित किया गया? During, during eighteenth computer society of India, इनकी जो वहां पे आपकी एक कॉन्फ्रेंस चल रही थी during eighteenth computer society of India, इनको तब सम्मानित किया गया था। ठीक है, C S I, C S I से आपको बताओ मेरे को, चलो फिर ये आपकी बनी कब थी? ये बनी 1965 में। सी एस आई की बात हो रही है तो बताइए यहाँ इनका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? हेडक्वार्टर है मुंबई में। और अगर इनकी बात हो रही है तो मुझे बता दो इनके चेयरमैन का नाम, या फिर नहीं प्रेसिडेंट का नाम।
प्रेसिडेंट का नाम वो है आपके गौतम महापात्रा, गौतम महापात्रा, ठीक है। CSI computer society of India. चलो ठीक है, इसके अलावा मुझे एक दो चीज और बताओ। इसके अलावा बता दो कि Uttarakhand became the first state to start an e cabinet in India. First state to start e cabinet in India, कौन सी स्टेट है ये? ये है आपकी उत्तराखंड, ई कैबिनेट। फिर हु, कौन सी स्टेट ने जीता smart water management system under Suraj drink from tap mission, Sujal drink from tap mission, ये बता ही देता हूं मैं आपको। ओडिशा, ओडिशा ने क्या जीता? इन्होंने एक अवार्ड जीता for award for excellence for smart water management system, smart, smart, smart water management system के लिए ओडिशा ने अभी रिसेंटली अवार्ड जीता है। अंडर किस स्कीम के जीता है ये भी पूछा जा सकता है, तो वो under Sujal drink from tap mission. Under किसकी स्कीम? वो है Sujal drink from tap mission. इस मिशन के अंडर ओडिशा ने स्मार्ट वाटर मैनेजमेंट सिस्टम में आपका अवार्ड जीता। चलिए एक बार सारे अवार्ड्स फिर से रिवाइज कर देते हैं जल्दी से, ताकि आपकी अच्छी रिवीजन और प्रिपरेशन हो सके। पहला है आपका SERB women excellence award. SERB women excellence award 2021 चार वीमेन को मिला। सर्ब की फुल फॉर्म होती है science and engineering research board, headquarter New Delhi में। 15 लाख रुपए इनको 3 साल में दिए जाएंगे, पर ईयर 5 लाख रुपए से सम्मानित किया जाएगा इनको। 11 फरवरी को ये अवार्ड दिया गया था और 11 फरवरी को ही international day of women and girl in science celebrate किया जाता है। जो चार वीमेन है वो है शोभना कपूर, इनको केमिकल बायो में, डॉक्टर अंतारा बनर्जी को हेल्थ साइंस में, डॉक्टर सोनू गांधी को बायो नॉन टेक में और रितु गुप्ता जी को इनको नॉन नैनो टेक में सम्मानित किया। फिर अगला है आपका ICC player of the month. ICC होता है आपका इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ये आईसीसी द्वारा ही ये अवार्ड दिया जाता है। मैन में जीता ऋषभ पंत द्वारा और वीमेन में जीता शबनम इस्माइल द्वारा। सर गारफील्ड सोबर्स अवार्ड होता है आपका male cricketer of the decade, ये मिला विलार, विरा, विराट कोहली, ये मिला आपका विराट कोहली नहीं, ये मिला आपका विराट कोहली को, ठीक है। और फिर बात करें तो फीमेल की, मेल में तो आपका हो गया सर गारफील्ड सोबर्स अवार्ड जो कि male cricketer of the year होता है, कोहली को मिल गया। और अगर female cricketer of the year decade की बात, female cricketer of the decade की बात करें तो वो अवार्ड होता है रैकेल हेहो फ्लिंट अवार्ड, ये मिला एलिसी पेरी को जो कि ऑस्ट्रेलिया से हैं। आईसीसी का हेडक्वार्टर आपका दुबई में होगा। चलिए अगला, अगला है आपका प्राणी मित्रा अवार्ड एंड जीव दया अवार्ड। जैसे नाम बता रहे हैं प्राणी मित्रा, ये एनिमल प्रोटेक्शन से और उनके केयर से रिलेटेड होगा। ये चौदह इंडिविजुअल्स को ये अवार्ड मिला और ऑर्गेनाइजेशन को in the field of animal welfare and protection. Vasant Panchami Vasant Panchami को इस बार हमने जीव जंतु कल्याण दिवस सेलिब्रेट किया। और डॉक्टर एस चिन्मय कृष्णा जो कि को फाउंडर हैं ब्लू क्रॉस ऑफ इंडिया के, उनको Prani Mitra award for life time service to animal से सम्मानित किया गया। और अगर हम बात करें प्राणी मित्रा कॉर्पोरेट अवार्ड की, वो मिला टाटा ट्रस्ट फाउंडेशन को जो कि मुंबई में है। फिर अगर हम बात करें ए डब्ल्यू बी आई जो कि होता है animal welfare board of India, कहाँ पर है इनका हेडक्वार्टर? ये है हरियाणा में। और चलिए नेक्स्ट अवार्ड, नेक्स्ट है आपका एशिया इन्वायरमेंटल एनफोर्समेंट अवार्ड 2020। ये किनको मिला? डब्ल्यू सी सी बी जो कि है wild life crime control bureau, इनको ये सेकंड टाइम अवार्ड मिला है इन द कैटेगरी इनोवेशन। और याद रखिए ये फिफ्थ एडिशन था। इसके अलावा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को भी as one of the winners by UNEP select किया गया था। इसके अलावा याद रखिए डब्ल्यू सी सी बी को पहले tiger and other endangered species से नाम से जाना जाता था और फिर अब 2017 में चेंज करके उनको डब्ल्यू सी सी बी में कन्वर्ट कर दिया गया। पहले वो टाइगर्स की हेल्प के लिए रिलेटेड थे। ऑलराइट, चलिए अगला, अगला है आपका स्कॉच चीफ मिनिस्टर अवार्ड। किनको मिला स्कॉच चीफ मिनिस्टर अवार्ड? ये मिला वाई एस जगन मोहन रेड्डी जी को। ये सीएम है कहाँ के? आंध्र प्रदेश के। ये 66 स्कॉच अवार्ड इवेंट्स के टाइम पे सम्मानित किया गया जगन मोहन रेड्डी जी को। फिर ये दिया किसके द्वारा जाता है? स्कॉच ग्रुप के द्वारा। स्कॉच ग्रुप के चेयरमैन कौन? समीर कोचर द्वारा ये अवार्ड जगन मोहन रेड्डी जी को दिया गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका sanctuary life time service award 2020। किनको मिला? थियोडर भास्करन जी को मिला। ये कंजर्वेशन राइटर, हिस्टोरियन और नेचुरलिस्ट हैं। ये दिया किसके द्वारा था? ये सेंचुरी नेचर फाउंडेशन द्वारा दिया गया फॉर वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के लिए इनको थियोडर भास्करन जी को ये अवार्ड दिया गया। इसके अलावा याद रखना ग्रीन टीचर अवार्ड किसको मिला? डॉक्टर पीवी एंटनी को। और द यंग नेचुरलिस्ट अवार्ड किनको मिला? अनुराग कारेकर को। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका best tableau award. Best tableau होता है बेस्ट झांकी का किसको अवार्ड मिला? वो मिला यूपी की झांकी को। थीम थी Ayodhya the cultural heritage of UP. Kiren Rijiju ji द्वारा ये दिया गया। किरण रिजिजू जी हमारे मिनिस्टर हैं, union minister youth affairs and sports के। जो थीम रही त्रिपुरा की देखी जाए तो वो थी इको फ्रेंडली एंड आत्मनिर्भर। उत्तराखंड की थी Devbhoomi and the land of gods. फिर नेक्स्ट था हमारा अवार्ड्स फॉर एप्रिसिएशन और अवार्ड्स फॉर एप्रिसिएशन, और ये आज का लास्ट अवार्ड है। ये किनको मिला? मोटा को। मोटा होता है minister of tribal affairs in project category यह अवार्ड दिया गया था during eighteenth computer society of India के समिट के द्वारा। सी एस आई 1965 में बनी थी, हेडक्वार्टर मुंबई में है और प्रेसिडेंट की बात करें तो गौतम मोहपात्रा इनके प्रेसिडेंट है सी एस आई के। फिर अगर बात करें तो first state to start e cabinet in India was Uttarakhand और ओडिशा को स्मार्ट वाटर मैनेजमेंट सिस्टम में एक्सीलेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया अंडर कौन सी scheme? Sujal drink from tap mission scheme के अंडर इनको सम्मानित किया गया। तो ये थे हमारी कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स फेब के। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो आपको कुछ नहीं करना, लाइक करना है सिर्फ, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दो ताकि उनको भी पता चले AffairsCloud कितने अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करता है और कितनी अच्छी अच्छी वीडियोस आती हैं। ठीक है, तो एंड में आपको बस सब्सक्राइब कर देना अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया। अगर आप न्यू यूज़र हैं और नए चैनल पे पहली बार आपने वीडियो देखी है तो याद से सब्सक्राइब कर देना भाइयों, इससे हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है ताकि हम आपके लिए और अच्छा कंटेंट बनाएं। तो that's all for the video, Vikas signing off.